दो क्वेश्चन्स का छोटा-छोटा सा एंसर आपको देते हैं पहला क्वेश्चन है क्या OBC को उसकी population के हिसाब से reservation देना चाहिए पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन है क्या प्रमोशन में reservation होना चाहिए ये दो प्रश्चन है हमारे और जो बड़े important प्रश्चन है OBC की population जब पिछली बार पता लगी थी अपने के तब 52% थी clear और अभी जो central government का reservation policy है उसमें वो 27% उनको दिया जाता है और उस 27% में जब देते हैं तो बहुत सारे लोग जो OBC के हैं वो creamy layer में भी आते हैं तो वो बाहर हो जाते हैं तो कुल मिला करके एक proportionally देखा जाए तो 27% अच्छा amount है क्योंकि 52% जो OBC है वो सब के सब आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछलों ऐसा तो नहीं है बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है तो यदि हम 27% दे रहे हैं तो यह 27% उच्छित है लेकिन यदि वो आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछले तो हम बढ़ा भी सकते हैं लेकिन बढ़ाने का नुक्सान ये है कि क्या हम merit के साथ अन्याय नहीं करेंगे क्योंकि किसी एक व्यक्ति को यदि हम सिर्फ इस आधार पर reservation दे दें कि उसकी जनचंख्या जादा है तो देश के विकास पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका भी मुल्यांकन किया जाना चाहिए इस मुल्यांकन की भी आवशक्ता है दूसरी बात हमको ये भी पता है कि OBC में वो लोग जो सरकारी नौकरियों में हैं या बड़े businessman है उनका तो creamy layer certificate बनना ही बनना हो जाता है वो बन जाता है उनका certificate वो creamy layer में हैं लेकिन जो ऐसे भी लोग हैं जिनकी खेती है जिनकी income जादा है लेकिन आवचारिक रूप से वो घोशित नहीं करते हैं तो ये लोग अपना certificate बनवा लेते हैं non creamy layer का और ऐसे में जो सबसे बड़ी समस्या आती वो ये आती है कि OBC के लोगों को भी जो वास्तों में हितगराही होने चाहिए ठीक है जो वास्तों में हितगराही होने चाहिए उनको उनके हितों का लाव नहीं मिलता है तो हमारा ये कहना है कि population के आधार पर जब भी हम क्योंकि population बढ़ी होगी OBC की इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है तो हमको इसका भी मुल्यांगन करना पड़ेगा कि कितने प्रत्शत लोग यदि वो 52% है 70% है तो कितने परसंट लोग नौन क्रीमे लेयर में है उतने परसंट को reservation का लाव मिलना चाहिए परसंट के हिसाब जबं को देखना पड़ेगा दूसरा मुद्दा जो बहुत बड़ा मुद्दा मुझे देखने लगा है कि जो reservation का लाव मिलता है ये कहां मिलता है ये मिलता है सरकारी स्कूलों में सरकारी universities में या educational institutions में हम कहें overall उसमें मिलता है ये हम नौकरी के लिहाज से बात करें या उद्यमिता के लिहाज से बात करें तो कितने प्रतिशत सरकारी नौकरियां है बहुत कम प्रतिशत है है ना बहुत कम प्रतिशत तो कई बार हमें ऐसा भी लगता है कि आरक्षन के आधार पर ये ऐसी नीतियां हो जाती है कि बैक्वर्ड को बैक्वर्ड बनाए रखने की राज नीति तो नहीं कहीं है जो पिछले अंग्रेजों के जमाने से चली आ रही है कि पिशलों को पिशला ही बना कर रखो हमारा सेलेक्षन हो जाएगा हमारा कम नंबर में हो जाएगा और वो उतने अच्छे रंक से नहीं पढ़ेंगे सरकारी नौकरी में नहीं आएंगे तो इनको लगेगा कि यार हम तो उसलायक नहीं है तो प्राइवेट जॉब में वो कॉम्पूर्माइज करेंगे अपना उद्यम नहीं शुरू करेंगे कितने सारे नुकसान हो रहे हैं तो इस छोटी सी जो microscopic openings of government jobs हैं उसके लिए इतना बड़ा sacrifice करने की जरूरत नहीं है हमको नहीं लग रहा है दिखता है कि OBC का बच्चा जनरल में निकल रहा है लड़कियां जनरल में top कर रही है कर रही है SCST जनरल में निकल रहे है लेकिन यह कम संख्या है बहुत संख्या कैसे हैं जो कि नीचे में निकलते हैं तो कहीं न कहीं compromise हो रहा है यह पढ़ाई में कमजोर नहीं है क्योंकि उतनी नंबर भी लाने मतलब पढ़ाई में ठीक है लेकिन क्या हो रहा है वो compromise कर रहा है वो इतनी मेहनत नहीं कर रहा है तो मेरा यह मानना है कि हमको reservation policy को थोड़ा सा एक बार re-align करने के जरूरत है revaluate करने के जरूरत है review करने के जरूरत है और इसको बेहतर बनाने के जरूरत है और यदि ऐसा नहीं होगा तो जो हमारे यहां के meritorious students हैं entrepreneurs हैं वो क्या होगा flight of capital होगे और flight from India होगा तो इंडिया में रहेंगे क्यों होगा ऐसा के नहीं होगा यदि कोई व्यक्ति ऐसा हो जिसका जो superior हो वो उससे कमजोर हो intellectually तो उसके अंडर में काम करते से मैं परिशानी होगी के नहीं होगी होगी ना परिशानी तो इसलिए हमको reservation policy को review करने की भी जरूरत है अब बात आती है promotion में reservation reservation क्यों दिया गया reservation इसलिए दिया गया ताकि लोगों को एक ऐसे इस तर पर लाए जा सके ताकि वो अपना जीवन सम्मान के साथ जी सके यही है ना reservation के लिए आतरो पिए सकता देए इसलिए है ऐसा कि नहीं है क्लियर तो देखो चतुर्थ शेरी और त्रितीर शेरी में रेजर्वेशन हम प्रमोशन में दे सकते हैं दे सकते ना इसमें कोई परिशानी कहीं से कहीं तक नहीं है लेकिन जब हम उपर के लेवल पर पहुंचे जहां पर पॉल्सी मेकिंग डिसीजन्स हो जहां पर देश की रीती और नीती तै करने हो वहां पर मेरिट को ही ध्यान देना पड़ेगा वहां पर रेजर्वेशन प्रमोशन में नहीं देना चाहिए कि समझ गय कि नहीं समझ गय हम यह कहते हैं जीरो पॉइंट जीरो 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 वन परसंट भी कमी है तो भी देश की लिए बहुत लंबे से मिंबर लंबी कमी हो जाएगी हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, इसलिए मेरा कहना है कि निमन इस्तर पर promotion देना चाहिए ताकि वो और बेहतर कर सके, अपने बच्चों को पढ़ा सके, लेकिन ऊपर चलने के बाद, उच इस्तर पर सिर्फ और सिर्फ merit ही होनी चाहिए, promotion and reservation फर्क नहीं होना चाहिए, यह बात हमको ध्यान रखनी है, ठीक है, और कोई प्राश्म नहीं है? यूविन में पर्मानेंट सीठ हमें चाहिए, पच्च पन देश हैं अफरीका में, सबकी voting है, बड़ा simple geopolitical reason है इसका, ध्यान रखिये गए इस बात को, resources हैं वहाँ पर, minerals हैं वहाँ पर, हमारा investment वहाँ पर होने लगा है, हम आपर democracy को develop करना चाहते हैं, तो यह एक reciprocal relationship maintain हो रहा है अफरीका के साथ, पूरे अफरीका के सारे देशों के साथ, समझ गया आप मेरी बात को, इसको भी ध्यान रखियेगा, और कोई question? हमारा के साहते हैं वहाँ पर क्रिणद्र कर देशों के साहते हैं?